अहंकार की मुठी बांदी है या समरपण की अंजुली बनाई है तुमने इस ग्यान को ग्रहन कर पाओगे 24 वस्तूओं से बने मनुष्य नामक यंत्र में वास करता है पुरुष अर्थाद परमात्मा का अंजुली जब प्रक्रती और पुरुष का मेल होता है पर्थाद जब परमात्मा का अंज आत्मा बनकर देह में वास करता है तब मनुष्य जीवित होता है मनुष्य जैसे रत का उप्योग करता है जैसे ही आत्मा शरीर नाम के इस यंत्र का उप्योग करती है चरीर के माध्यम से शरीर के सुख दुख का उप्भोग करती है किन्तु आत्मा शरीर नहीं पार्थ शरीर का नाश किया जा सकता है चिंतु आत्मा का नाश नहीं किया जा सकता ने नंग छिन्दनती शस्त्राणी, ने नंग दहती पावका नचैनंक लेध यंट्यापो, नशोश्यती मारत आत्मा न शस्त्रों से छेदी जा सकती है और ना ही अग्नी से जलाई जा सकती है ना जल उसे निर्बल कर सकता है और ना ही पवन उसे सुखा सकती आत्मा शरीर में रहते हुए भी अमर ना हन्यते हन्यमाने शरीरे बार्थ शरीर की हत्या की जा सकती है किन्तु आत्मा की हत्या नहीं की जा सकती आत्मा तो सर्व व्यापी है अचल है स्थेर है सनातन है पुराना वस्त्र त्याग कर जैसे मनुष्य नया वस्त्र धारण करता है वैसे ही आत्मा पुराना शरीर छोड़ कर बार बार नया शरीर धारण करती है परन्तु माधा मैं तो जगत का अनुभाव अपने शरीर के माध्यम से ही करता स्वेम को देहना जानकर मैं आत्मा कैसे जान सकता हूँ स्वेम को आत्मा के रूप में जानना असंभव भी नहीं पार अंध भी जीते हैं गुंगे भी जीते जिनके पास हाथ पैर नहीं होते वो भी जीते पश्ट की शरीर मनुष्य ने जिसकी चेतना चली जाती है जिसे मूर्चा आ जाती है वो भी जीवित रहता इसलिए स्पश्ट है की मनुष्य का चेतन तत्व वो भी शरीर ने इसी प्रकार जो वेक्ति अपने भीतर खोज करता है मैं इंद्रिया ने शरीर नहीं, भावनाई नहीं, विचार नहीं, ग्यान ही मैं नहीं जो ये समझता जाता है, वो अंत में स्वैम को आत्मा के रूप में जान भी लेता है इस्पदार्तों से गिरी आत्मा को विस्मर्ण हो जाता है कि वो परमात्मा का अंश है अधिकतर आत्माएं अपनी देह को ही सब कुछ मानती है स्वयम देह से भिन है ये जान ही नहीं पाती शरीर को जो सुख, दुख, स्वाद, गंध, आदी का अनुभव होता है उसे अपना अनुभव मान लेती है और बदलाव का प्रयास ही नहीं करती जो आत्माएं बदलाव का प्रेत्न नहीं करती है निरंतर अधर्म करती रहती है उन्हें जागरित करने के लिए दंड देना निवारे है तुम भी ये जान लो पात कि तुम शरीर नहीं केवल एक आत्मा हो इस रण भूमी में दिखाई देने वाला प्रतेक योद्धा वो नहीं जो तुम उन्हें मानते हो कुछ समय के लिए इन सब ने शरीर में वास किया इनके शरीर मरेंगे किन्तु ये सब अमर वो बुना नया शरीर धारण करेंगे जब तक स्वेम को शुधात्मा के रूप में जान नहीं लेंगे जब तक धर्म का ध्यात करके धर्म में जिड़ नहीं होंगे तब तक ये जन्म लेते और मरते रहें जो जन्मा है वो अवश्य मरेगा और जो मरता है वो अवश्य फिर से जन्म लेगा इस महाग्यान को सांखे योग कहते है जिस मार्ग पर चलकर मनुष्य स्वयम को आत्मा के रूप में देखता पर मात्मा के अंश के रूप में स्वयम को जानता उस मार्ग को धर्म को देखता जब मनुष्य स्वयम को परमात्मा के अंश के रूप में जान लेता कि ये स्रिष्टी ही परमात्मा है और ये परमात्मा ही स्रिष्टी है स्रिष्टी और परमात्मा में कोई भेद नहीं जो मनुष्य ये जान लेता वो दूसरे मनुष्य और प्राणियों की और तिरदय और कटोर नहीं होता वो ये जानता कि जीब गटने से पीडा केवल जीब को नहीं होती उसकी अनुभूती समग्र शरीर को होती वैसे एक मनुष्य को पीडा होती है तो समग्र संसार उस पीडा का अनुभव करता जब तक संसार में एक मनुष्य भी पीडित है तब तक वास्तव में किसी का भी सुक संपूर नहीं जानने पर मनुष्य का मन करुणा से भर जाए उसे धर्म कहते